नमस्कार दोस्तों, Rana Economics Classes में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में बात करेंगे कि 5G कितना खतरनाक है या फिर इससे क्या-क्या नुकसान होता है। इसके पहले हमने जो वीडियो बनाया था उसमें हम बा-, हमने बात किया था कि 5G से क्या-क्या फ़ायदे हैं और उसका कहाँ-कहाँ पर एप्लीकेशन होगा या फिर उससे आने के बाद उससे क्या क्या बेनिफिट होगा और किस तरह की सुविधाएं या फिर हमको हमारी लाइफ स्टाइल को किस तरह से बदलेगी। लेकिन कोई भी चीज़ अगर अच्छी होती है तो उसके साथ-साथ कुछ बुराइयां भी होती है, मतलब कि अगर मेरिट है तो उसमें कुछ डिमेरिट भी होती है। तो उसी तरह से काफ़ी चर्चित में है कि 5G network आने से क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा। बहुत सारे रूमर्स भी फैले, फैलाए जा रहे हैं, बहुत सारे व्हाट्सअप या सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रहा है कि 5G नहीं आना चाहिए या 5G आने से के कारण ही कोरोना वायरस हो रहा है, लोगों के सांस लेने में तकलीफ हो रही है। तो लोग बहुत तरह से इसमें थ्योरी या फिर रूमर फैलाए जा रहे हैं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे साइंटिफिक एविडेंस के साथ कि क्या वाकई, वाकई में 5G जो है वो ह्यूमन के लिए खतरनाक है या फिर है भी तो कितना है और नहीं भी है तो कितना नहीं है, और इसका क्या वास्तव में इस पर कुछ एक्सपेरिमेंट हुए हैं या इस पर कुछ रिसर्च हुए हैं जिससे कि ये पता चला कि हाँ 5G के कारण या 5G के टावर या इसकी फ्रीक्वेंसी के कारण हमारे बर्ड्स, एनिमल्स या ह्यूमन स्पेसीज पे कुछ इसका प्रभाव हुआ है। तो सबसे पहला आप देख सकते हैं कि इसमें पिक्चर में कि ये स्वीडन की है कि जब वहाँ पर 2018 में ट्रायल चल रही थी तो वहाँ के लोगों ने बहुत भारी मात्रा में प्रोटेस्ट किया था कि 5G technology को अभी डिले करें, अभी इसको नहीं लगाएं, क्योंकि इसकी रेडिएशन के कारण बहुत सारी प्रॉब्लम एराइज होती है या हो रही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जो स्विट्जरलैंड में ही नहीं, सिर्फ उसको डिफरेंट के अलग-अलग शहरों में इसका विरोध किया जा रहा था कि आप 5G का टेस्टिंग ना करें, क्योंकि इसकी जो हाई फ्रीक्वेंसी जो होती है उसके कारण बर्ड्स और एनिमल्स पे और ह्यूमन पे बैड इम्पैक्ट डालता है। तो आप इस तरह से व्हाट्सएप में आया तो ये गायब हो गए, मतलब कि तितलियां गायब हो गई। 3G आया तो ये गायब हो गए, मतलब मधुमक्खियां बी। और जब 4G आया तो जो वल्चर है ये खत्म हो गए। अब 5G आया है या फिर आएगा तो ह्यूमन खत्म हो जाएंगे, जो इसको हम लोग या फिर लोग इसको कोरोना वायरस से जोड़कर देख रहे हैं। लेकिन इसका कारण क्या बताया जा रहा है, क्योंकि 5G फ्रीक्वेंसी जो होती है इसकी हाई फ्रीक्वेंसी होती है और बर्ड जो होती है नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे काम करती है कि उन लोग, उन लोग के पास कोई, अ, कोई यंत्र नहीं होता है कि उसको वेस्ट में जाना है कि ईस्ट में जाना है। तो इन लोग इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो होता है जिसके कारण ये मतलब उसके आधार पे इन लोग अपना जीवन यापन करते हैं। इन लोग का सुबह शाम या फिर घोंसले में वापस जाना और फिर चारे के लिए जाना। लेकिन जब ये फ्रीक्वेंसी इनकी माइंड में डिस्टर्ब करती है तो ये अपने रास्ता भटक जाती है, या फिर जो लाइटिंग होता है टावर में उस लाइटिंग की ओर इन लोग अट्रैक्ट होने लगते हैं, जिसके कारण अपने रास्ता को भटक जाने के कारण इन लोग की मौत हो जाती है, ऐसा बात बोला जाता है। और ऐसा करने का कारण क्या है कि जो अभी तक जो मोबाइल हमारा जो ऑपरेट हो रहा था वो हमारा उसका जो फ्रीक्वेंसी था वो सिक्स गीगाहर्ट्ज़ था, लेकिन 5G फ्रीक्वेंसी जो आएगा वो सिक्स हंड्रेड मेगावाइट्स पे काम कर मेगाहर्ट्ज़ पे काम करेगा और इससे ऊपर। और ये इसका जो मिलीमीटर बैंड जो होता है वो थर्टी गीगाहर्ट्ज़ से लेकर थ्री हंड्रेड गीगाहर्ट्ज़ तक होगा। मतलब कि ये हाई फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगा, जिसके कारण हमारा डेटा ट्रांसफर ट्रांसफरेबिलिटी जो होगा वो बढ़ जा, जाता है। तो इस जब हाई फ्रीक्वेंसी होगा तो स्मॉल स्केल पे या फिर जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे काम कर रहे हैं उन लोगों के लिए ये बहुत डिस्टर्बिंग हो सकता है। तो उसी में देखेंगे कि इसमें कौन-कौन से स्टडी है जो इस चीज़ को कंफर्म करता है कि 5G के टावर इंस्टॉल करने से या 5G लगाने से, इसको आने से, इसके ट्रायल करने से क्या-क्या प्रॉब्लम या समस्या उत्पन्न हो सकती है, इसकी जो हाई रेडियो फ्रीक्वेंसी होती है उससे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो इसकी प्रॉब्लम है उसको तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। एक short term health effect, long term health effect और इलेक्ट्रिकल सेंसिटिविटी। तो देखिए, कोई भी अगर इन्वायरमेंट में खराबी आता है तो उसका सबसे ज़्यादा प्रभाव हमारे शरीर पे ही होता है हेल्थ के रूप में, चाहे वो आपका पोल्यूशन हो, वायु प्रदूषण हो, जल प्रदूषण हो या ध्वनि प्रदूषण हो। हम किसी भी तरह से अगर हम अपने पर्यावरण को बर्बाद करते हैं या उसकी जो प्राकृतिक रूप है उसमें अगर हम छेड़छाड़ करते हैं तो प्राकृतिक वापस हमें रिटर्न करके दे, रिटर्न जो देती है वो हमारे स्वास्थ्य पे देती है कि आप बीमार पड़ जाते हैं, कैंसर हो जाता है, मतलब कि पर्यावरण का प्रभाव आपके शरीर पे होता है और साथ ही साथ प्राकृतिक आपदा के रूप में भी हम लोग को देखने को मिलता है। तो यहाँ पर शॉर्ट टर्म हेल्थ इफेक्ट में हम लोग देख सकते हैं कि इसको जो तुरंत उत्पन्न होता है दिखेगा, जिसमें से होता है कि आपके सर दर्द करेंगे, फिर आपकी जो स्पर्म मोटिलिटी है जो है, जिसको हम लोग शुक्राणु की गुणवत्ता बोलते हैं, उसमें कमी आ जाएगा, फिर आपकी बॉडी में जलन होगा, सेंसेशन होगा, फिर अशांति महसूस होगा, दबाव महसूस होगा, इरिटे-, इरिटेबिलिटी आने लगेगा, मतलब कि आप चिड़चिड़ापन होने लगेंगे। और लॉन्ग टर्म हेल्थ इफेक्ट में आपको कैंसर होने का चांस रहता है, फिर ब्रेन ट्यूमर, इसका सबसे बड़ा प्रभाव होता है ब्रेन ट्यूमर, ट्यूमर होने का।
तीसरा चीज होता है कि फ्रेगमेंटेड डीएनए, मतलब कि आपकी जो डीएनए होती है, जो जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफर होता है, वो टूटने, टूट जाती है। टूटने के कारण बहुत सारी बीमारियां उत्पन्न होने लगती है। दूसरा कि जो हमारी सेल है, है ना, जिसको हम म्यूटेट सेल बोलते हैं, उसमें परिवर्तन आने लगता है कि आपका बॉडी स्ट्रक्चर, आपकी आवाज़, आपकी बिहेवियर, है ना, व्यवहार, ये आपका परिवर्तन होने लगता है। क्योंकि जब आप चिड़चिड़ापन महसूस कीजिएगा तो ऑटोमेटिक है कि आपकी व्यवहार में वो परिवर्तन आने लगेगा। दूसरा न्यूरोलॉजिकल, न्यूरोलॉजिकल मतलब मस्तिष्क में आपको दबाव जब आएगा तो दबाव के कारण आपकी डिप्रेशन होगा, आपकी मेमोरी पावर लॉस होने लगेगा, आपको अच्छा नहीं लगेगा कि आपको स्लीपिंग प्रॉब्लम आएगा। जब आप स्ट्रेसफुल रहिएगा तो आपकी नींद नहीं आएगा। दूसरी कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट, मतलब कि आपकी जो बौद्धिक क्षमता है, स्मरण शक्ति है, याद करने की जो शक्ति है, वो कम होने लगेगा। आपकी जो एकाग्रित करने की जो क्षमता है, कंसंट्रेशन करने की जो क्षमता है, वो कम हो जाएगा। और आपकी जो अशांति फील होगा, एनेक्सिटी होगा, तो जिसके कारण आप चैन से नहीं रह सकते। मतलब कि आपकी ब्रेन में वो इनस्टेबिलिटी डेवलप कर देती है, आपकी चिड़चिड़ापन डेवलप कर देती है, जिसके कारण आपकी ना कि आपकी जो ह्यूमन बिहेवियर जो है उसमें आपको परिवर्तन देखने को मिलेगा। हर छोटी-छोटी बात में आपको चिड़चिड़ापन आता है। तो इसी चीज़ को एक्सपेरिमेंट किया गया था कि आखिर ये 5G जो ट्रायल हुआ है, वो 5G TRIAL के कारण हम अपने मोबाइल को ज़्यादा यूज़ करेंगे, मोबाइल को ज़्यादा यूज करेंगे क्योंकि हमारे डेटा ट्रांसफरेबिलिटी बढ़ जाएगा, हम ऑनलाइन मार्केटिंग या फिर ऑनलाइन एजुकेशन की ओर ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो इसके कारण हमारे ब्रेन पे क्या इफेक्ट पड़ता है और ब्रेन में उस भी एज के अनुसार, तो ये एक्सपेरिमेंट करके देखा गया था कि अगर मोबाइल जो है माइक्रोवेव सेलफोन इफेक्ट कि ब्रेन हमारा किस तरह से एब्जॉर्ब करता है अकॉर्डिंग टू एज। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो फाइव ईयर ओल्ड बच्चा है उसमें ये ज़्यादा फ्रीक्वेंसी इफेक्ट डालता है कि अगर वो मोबाइल सामने रख के, वो बच्चा के सामने अगर मोबाइल रखा जाता है और उससे अगर बात किया जा करता है तो उसका जो ब्रेन होता है उसका ज़्यादा इफेक्ट करता है। और टेन ईयर में उसके कम होता है और एडल्ट में उससे भी कम होता है। मतलब एडल्ट को इफेक्ट करता है लेकिन कम करता है, लेकिन बच्चों को ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। उसी तरह से यहाँ पर इस पिक्चर में भी आप देख सकते हैं कि फ़ोन करने के पहले का इसका थर्मल स्क्रीनिंग है और जब ये पंद्रह मिनट फ़ोन पे बात करता है तो इसकी जो रेडिएशन ऑब्जर्व करता है उसका ये थर्मल स्क्रीनिंग है। तो श्योर सी बात है कि जब आप फ़ोन पे जब बात करते हैं तो आपका जो रेडिएशन होता है उसका रेडिएशन जो ऑब्जर्व ज़्यादा मात्रा में करता है, जिसके कारण आपका ये शॉर्ट टर्म जो प्रॉब्लम है, हेडेक, माथा दर्द, नींद नहीं आना, ये सारी प्रॉब्लम एराइज होता है। दूसरे साथ जब आप सोते हैं उसमें अगर आपका सेल फोन ऑन है तो आपका यहाँ पर प्रभाव देगा और जब ऑफ होगा तो यहाँ पर देखिएगा इस पर कोई भी इम्पैक्ट नहीं डालता है। तो इसलिए रात में फ़ोन ऑफ करके सोया जाता है या फ़ोन को माथा से साइड करके इसको सोया जाता है, है ना। तो जब हमारा 5G आएगा तो ये रेडिएशन और तेज़ी से बढ़ेगा। तो जब तेज़ी से बढ़ेगा तो ये जो भी इफेक्ट अभी छोटा दिख रहा है वो आने वाले समय में बड़ा हो जाएगा।
डीएनए में जो डीएनए फ्रीगमेंटेशन जो था वो जब हमारा हाई फ्रीक्वेंसी आएगा, है ना, तो आपकी जो स्पर्म है उस पर इफेक्ट डालेगा और इस पर जब इफेक्ट डालेगा तो इसके कारण आपकी जो डीएनए होती है वो आपका ब्रेक कर जाएगा। तो जैसे डीएनए अगर हम चेंज कर जाते हैं तो स्पीसीज ही चेंज हो जाती है और इसी के कारण आपका कैंसर होने का चांस बढ़ जाता है। और ये कैंसर जो है कैंसर सेल बन जाते हैं, जिसके कारण आपका ट्यूमर बढ़ने लगता है। ये बहुत अच्छा पिक्चर है कि cancer from due to radiation, radiation से आपका कैंसर कैसे फैलता है। इसके साथ ही हम लोग आंख में भी इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि जब से 4G आया है या स्क्रीन टच आया है तब से बच्चे गेम खेलना ज़्यादा शुरू कर दिए हैं, समय बिता रहे हैं, जिसके कारण आपकी आंख में प्रभाव होता है और आपकी जो साइट है, देखने की क्षमता है, वो कम होने लगती है। लोग को भी ये समस्या उत्पन्न होने लगा है कि उसको चश्मे की जरूरत पड़ने लगा है और ये ज़्यादा स्क्रीन देखने के कारण होता है। और स्क्रीन देखने के साथ साथ एक स्क्रीन का प्रभाव होता है और दूसरा इसका रेडिएशन का प्रभाव जो आंख पे पड़ता है, जो हमारी रेटिना होती है उसमें हमारा प्रभाव डालता है, जिसके कारण हमारी नज़र जो है वो कमज़ोर हो जाती है। दूसरा न्यूरोलॉजिकल भी जब इसका एक्सपेरिमेंट किया गया था तो उसका प्रभाव यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से प्रभाव यहाँ पर उसके ब्रेन में इफेक्ट डालता है कि जैसे जैसे आप ज़्यादा टाइम तक अगर आप मोबाइल पे बात करते हैं उसका माइक्रोवेव हमारा माइंड किस तरह से ऑब्जर्व करता है, तो इसी के कारण जब आपका ब्रेन ही सही नहीं होगा तो आपके साथ हजार समस्या उत्पन्न हो जाता है, जिसमें से आपका सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो एराइज होगा वो मेंटल प्रॉब्लम एराइज होगा कि आप चिड़चिड़ापन महसूस कीजिएगा, नींद नहीं आएगा, आप लेट से सोइएगा, जिसके कारण आपकी अलग-अलग तरह की बीमारी उत्पन्न होना शुरू हो जाएगी। इसका एक और एविडेंस देखने को मिलता है जो काफ़ी इसका रेफरेंस दिया जाता है कि बर्ड्स पे और उसके बच्चों या अंडों पे क्या प्रभाव पड़ता है। तो एक घटना हुआ था, है ना, जब 3G टेक्नोलॉजी को टेस्ट कर किया गया था या जब आया था तो बर्ड्स जो थे वो अपने घोंसला तक नहीं पहुंच पा रहे थे, है ना। और दूसरा उसमें बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम या इश्यूज देखने को मिला था, जो उसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम था लोकोमोटिव प्रॉब्लम, जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी को ट्रैक करके अपनी दिनचर्या को पूरा करते थे, वो सर्वाइव करते थे। लेकिन जब 3G आने के कारण, रेडिएशन के आने के कारण, ये उन लोगों का जो लोकोमोटिव जो प्रॉब्लम था, जो अपनी दिशा तय करते थे, वो कर पाना मुश्किल होने लगा। इसलिए उन लोग अपना घोंसला जाना कहीं और चले जाते थे कहीं और, जिसके कारण उनकी मौत हो जाती थी, उनकी बच्चों की मौत हो जाती थी, क्योंकि वहाँ पर जो ओरिजिनल स्थान है या फिर घोंसला है, नेस्ट है, वहाँ पर ये इन लोग पहुँच नहीं जाती है, नहीं।
जिसमें से मधुमक्खी का सबसे बड़ा एग्जाम्पल दिया जाता है, क्योंकि मधुमक्खी हमेशा एक छत बना के चलती है, एक ग्रुप में चलती है, क्लस्टर के रूप में, समूह में। तो ये जाती है क्यों? क्योंकि इन लोग भी अपना जो वेब होता है उसी वेब को पकड़कर ही एक दूसरे को उन लोग फॉलो करती है, जिस तरह से चींटियां करती है। और यही कारण होता है कि बी जो है, मधुमक्खी भी जो है वो आज विलुप्त होने के कगार पे पहुंच गई है। और इसका सबसे ज़्यादा जो रेफरेंस दिया जाता है वो दिया जाता है कि 5G TRIAL जो हो रहा था, कहाँ हो रहा था? नीदरलैंड में, जिस पे अचानक से बिना अनसडनली 287 बर्ड्स जो थे वो 2018 में डेट कर गए थे, मतलब कि रोड पे ऐसे ही मरा पड़ा मिला था, जिसके कारण लोगों को और ये डर सताने लगा कि हो ना हो ये 5G radiation के कारण ही ये सारे 287 जो बर्ड्स है वो अचानक से मर गए, जिसके कारण ज़्यादा इस पर रिसर्च होने लगा, है ना। तो जब ज़्यादा रिसर्च होने लगा तो इसका जो बैड इम्पैक्ट है उसके बारे में थोड़ा सा और नॉलेज इन्हेंस हुआ, लेकिन अभी तक उतना अच्छी तरह से इस पर स्टडी नहीं किया गया है, रिसर्च नहीं किया गया है, इसलिए कंफर्म तौर पे ये नहीं किया जाता है कि 100% इसका जो बैड इफेक्ट होगा वो ह्यूमन सिविलाइजेशन को ख़त्म करेगा या फिर उस पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा। क्योंकि ये, ये इनका स्टडी जो है इसमें इन्होंने लास्ट में अपना कंक्लूजन दिया था कि this review show no confirm evidence that low level radio frequency field above 6 gigahertz such as those used by the 5G network are hazardous to human health। ठीक है, बोलता है कि हमारे पास पर्याप्त मात्रा में उतना एविडेंस नहीं है जिससे कि ये कहा जा सकता है कि लो रेडियो फ्रीक्वेंसी से अगर हम हाई रेडियो फ्रीक्वेंसी को अगर यूज करेंगे 5G network में तो हमारा जो human health जो है, मानव हेल्थ, उस पर बुरा प्रभाव। इन्होंने बताया कि फ्यूचर एक्सपेरिमेंट में ये या फ्यूचर में इसका प्रभाव होगा लॉन्ग टर्म में, मतलब कि लंबे समय के अवधि में इसका हेल्थ पे प्रभाव पड़ेगा जिसमें वायरलेस कम्युनिकेशन के कारण। तो इसमें जो ज़्यादातर जो प्रॉब्लम का जो आशंका लगाया जा रहा है वो है वो है हेल्थ से रिलेटेड और रिप्रोडक्टिव बायो इफेक्ट से, जो आपका स्पर्म पे पड़ेगा, और दूसरा मेंटल डिप्रेशन का जो शिकार किए हो, होंगे। और इसका प्रभाव बर्ड्स पे तो पड़ती है, लेकिन सिर्फ बर्ड्स का खत्म होना सिर्फ रेडियो फ्रिक्वेंसी के कारण ही नहीं होता है, बल्कि इसके और बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि पंछियों का जो घोंसला होता है, पेड़ पौधे खत्म होने के कारण अपनी घोंसला सही से नहीं बना पाते हैं, जो उसका जो एनिमी होते हैं वो आसानी से उनका शिकार कर, कर लेते हैं। तो धीरे धीरे जंगल भी खत्म हो रहा है, जिसके कारण वो खत्म होते जा रहा है। तो इस तरह से अगर हम लास्ट में कंक्लूज किया, कंक्लूजन में अगर बोला जाए तो कंक्लूजन यही निकलता है कि 5G आने से हमारी लाइफ तो इजी होगी, लेकिन उसके साथ साथ नई तरह की समस्या भी उत्पन्न होगी।
और ये क्या प्रभाव पड़ेगा अभी तक कंफर्म नहीं है। हो सकता है कि इससे आने वाले समय में ज़्यादा प्रभाव पड़े या फिर कम प्रभाव पड़े। तो इसमें अभी ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च की ज़रूरत है ताकि लोगों को सही मायने में इसकी बैड इफेक्ट, है ना, बैड इफेक्ट के बारे में पता चले। तो इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करता हूँ। अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और इसका जो एडवर्टाइज एडवर्टाइज बेनिफिट वाली वीडियो है उसे जाकर आप ज़रूर देखें। धन्यवाद।